आज तारीख अधार ओक्टोबर बे हजार एकविस नांग रोज सूरत्ती प्रगट थता गुजराती दैनिक गुजरात मित्र नांग चर्चा पत्र विभाग मांग स्थान पामेलूं मारूं एटले के पियुश महेता निवासी नानपुरा सूरत त्रण लाख पंचानूं हज द्वारा लिखित तारीख आठ ओकटोबर बे हजार एकविस नांग रोज मोकलेलूं चर्चा पत्र विशय चीन उतावडी प्रगती वधारे जल्दी अधोगती अमेरिका देश बन्यों त्यारती लगबग 200 वर्षे प्रगती नांग उच्च शिखर सर करी शक्यों पन ते चीन पन दुनिया ने बतावी देवा कैक गतकडान केटलिक वार विचार थाय केशूं आ जरूरी छे खरूंग एवा पन करतूं रहियूं छे जे नूंग एक उदाहरन आपिये तो काच नोपूल जे मांग पन बहु जल्दी नुकसान थयानान समाचार जानवामां आव्या कोरोना वायरस नुन आधुनिक स्वरूप आखी दुनिया मांग फेलाववा माटे पन तेनी सामे ज अंगुली निर्देश थाये छे कदाच विश्व स्वास्थ्य संगठन कहेवाती तपास करीने तेने निर्दो श्ठेरवेतो पन लोकोना मनमान तेनी सामे शंका रहेवानी पूरी शक्यता छे पोतानी आर्थिक अने लशकरी ताकात्थी पूरी दुनियाने डराववानी अने प्रकारनी चेश्टा करतूं रहियों छे पन हाल त्यानी घणी मोटी ग्रू बांधकाम कमपनी ए डूबवानी अने डूबाडवानी पूरी तैयारी करी दीधी छे अने खाली खोखा जेवा गगन चुम्बी रहेनाक तावर्स जमिन दोस्त करवानी शरूआत करी दीधी छे प्रगती माटे पर्यावरनी चीनता बाजुए मूकी साथे साम्यवादी हवे फक्त नाम नुग्ज राज्य व्यवस्था होवा छतां कामदारों नां रक्षन बाबते नकारात्मक नीती अपनावी छे जे भारत सहित विदेशी निवेशकोंने आकर्षती आवी छे कोलसा नो बेहद वपराष्ट्यान नां हवामानने विपरित असर करतुं रहियों छे अने हाल कोलसा नां परिवहननी समस्याने कारणे वीजडी नुम उत्पादन भारे मात्रा मांग नीचे गयों छे आ बाबत एक वात बीजा देशोंने जरूर शिखवी जाये छे के उद्योग पतियो एक पोते सुखी थवुं होय तो पहेलां सूरत केटलाक उद्योग पतियो सहित देश नां टोच नां केटलाक उद्योग ग्रुहो कामदारो नां अने तेमना कुटुम्बियो अने समाज नां हितनो विचार करता जरहे छे अने एप्रमाने नीती नुन अमली करण करता होये छे अने हवे परियावरण बाबते पन सजाग रहेता होये छे ते नीती जरूरी छे अने नहीं के कामदार कायदा अने परियावरण नां कायदा मांग नकारात्मक फेरफार मांगवानी साम्यवाद भले निश्वर देखातो होई, पन तेनो अर्थ मुडिवाद सम्पूर्ण सफर छे तेवूं तो नथी जदेखातुं। कहेवाएजे के विश्वणी नेवूं तका सम्पत्ती फक्त दस तका लोको नां हात मांग छे अने ए लोको नु मानस नेवूं नांग पंचाणूं तका करवानूं होई शके पन लोको नी खरिद शक्ती नांग अभावमान तेम नांग बजार पन संकोचाई जाये ते नानपूरा सूरत, पियुश महेता गुजराती से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी में गूगल द्वारा अनुवादित संभावित परिवर्तनों के साथ गुजराती दैनेक 18 अक्टूबर 2021 को सूरत से प्रकाशित गुजरात मित्र के रीजर्स व्यू सेक्षन में मेरे द्वारा भेजा गया चर्चा पात्र यानी पियुश महेता, नानपूरा, सूरत 2001 का निवासी विश यह चीन, तेजी से प्रगती अधिक तेजी से गिरावट सहयुक्त राज्य अमेरिका अपने देश बनने के बाद से लगभग 200 वर्षों तक प्रगती के शिखर पर पहुँचने में सक्षम रहा है लेकिन वहां भी प्राकृतिक और मानव निर्मित कारणों से सवाल उठ रही है कि क्या यह सबसे उंची चोटी पर टेकेगा या नहीं और इसके लिए अब तक की सबसे बड़ी चुनौती दुनिया के लोगों की नजर में चीन है चीन के पास दुनिया को देखाने के लिए कुछ सुराग भी है यहां तक की कभी कभी सोचा जाता है कि जिसकी कोई आवश्यक्ता नहीं हो सकती है वैसी चीजे भी देखावे के लिए करता था इसका एक उदाहरन कांच का पोल है जिसके बहुत जल्द क्षतिग्रस्त होने की भी जानकारी आई थी कोरोना वाइरस के आधुनिक रूप के लिए भी दुनिया भर में फैलने के लिए चाइना को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है भले ही विश्वस्वास्थि संगठन तथा कथे पूचताच के बाद उसे क्लीन चीट दे दे पर इस बात की अच्छी संभावना है कि लोगों को उसके बारे में संदे होगा वो अपनी आर्थेक और सैन्य ताकत से पूरी दुनिया को डराने धमकाने के लिए तरह तरह के प्रयास करता रहा है लेकिन अब कई बड़ी हाउसिंग कमपनिया दूबने और दूसरों को दुबाने की तयारी कर रही है और खाली विरान गगन चुमबी इमारतों को गिराना शुरू कर दिया है प्रगति के लिए पर्यावरणिये चिंताओं को एक तरफ रखने के अलावा कम्यूनिस्ट अब केवल नामात्र राज्य प्रणाली ने श्रमिक सनरक्षन पर एक नकारात्मक नीती अपनाई है जो विदेशी निवेश को भारत सहेत को आकर्शित कर रही है कोईले की अत्यधिक खपत से वहां की जलवायू पर प्रतिकूल प्रभाव पर रहा है और वर्तमान में कोईले के परिवहन की समस्या के कारण विजली के उत्पादन में भारी कामी आए हैं एक बात जो अन्य देशों को सिखाने की जरूरत है वो यह है कि अगर उद्योग पती खुद खुश रहना चाहते हैं तो सूरत सहित देश के कुछ शीर्ष और द्योगिक घरानों की तरह श्रमिकों और उनके परिवारों और समाज आदी के हितों के बारे में सोचने की और उनको उपर उठाने की नीती को लागू करना और अब पर्यावरन के प्रती जागरूख होना जरूरी है न की श्रम कानून और पर्यावरन कानून में नकारात्मक बदलाव की मांग करना कहते हैं दुनिया की 90 प्रतिशत संपत्ती सिर्फ 10 प्रतिशत लोगों के हाथ में है और लोगों की मानसिक्ता 90 प्रतिशत में से 95 प्रतिशत बनाने की हो सकती है लेकिन यह बहुत संभव है कि उनका बाजार से कुर जाएगा लोगों की खरीद शक्ती की कमी के कारण NANPURA, SOORAT, Piyush Mehta From Gujarati to English Gujarati Daily published from Surat on October 18, 2021 discussion paper sent by M.I.E. Piyush Mehta President of NANPURA, SOORAT 2001 In the Reader's, View section of Gujarat Mitra Subject China, Hasty Progress More rapid decline The United States has been able to reach the pinnacle of progress for almost 200 years since it became a country. But there also, due to natural and man-made causes questions are being raised as to whether it will survive at the highest peak or not and the biggest challenge to it. So far has been in the eyes of world peoples. Is China China also has some clues to show the world. Even thought sometimes it is might be of no necessity, Haze used to do that too. An example of this is the Glass Bridge, which was also reported to have been damaged very soon. For the modern form of the coronavirus also, China is being blamed for spreading around the world. Even if World Health Organization may give him clean cheat after so-called inquiries, there is a good chance that people will have doubts about him. He has been making various attempts to intimidate the whole world with his economic and military strength. But now many big housing companies are preparing to sink and let sink others and have started demolishing skyscrapers like empty huts. Aside from putting environmental concerns aside for progress, the communist, now only nominal, state system has adopted a negative policy on worker protection, which has been attracting foreign investors, including India. Excessive consumption of coal has been adversely affecting the climate there. And currently the production of electricity has come down drastically due to the problem of transportation of coal. One thing that other countries need to be taught is that if the industrialists want to be happy themselves, including Surat. Some of the top industrial houses in the country keep thinking of the interests of the workers and their families and society and so on. It is necessary to implement the policy and now be aware of the environment and not to demand a negative change in labor law and environmental law. It is said that 90% of the world's wealth is in the hands of only 10% of the people and that the mindset of the people may be to make 95% of the 90%. But it is quite possible that their market will shrink due to lack of purchasing power of the people. Nan Pura Surat, Piyush Mehta